स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज की हम अपनी ट्वेंटी फिफ्थ वीडियो स्टार्ट करते हैं Vocab की, और जिन्होंने अब तक की 24 वीडियोस नहीं देखी हैं तो जाकर वो देख लेना। एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है वोकेबलरी के नाम से, वहां पर आप जाके इसको देख सकते हैं। और हम Vocab कैसे याद कर रहे हैं विद Trick या फिर कहूँ हम विद की के साथ, तो इन वे से, ताकि हमें ये Vocab जो है वो आसानी से याद रहे और काफी टाइम तक याद रहे। ओके, बिना टाइम गवाए आज का जो पहला वर्ड है वो देख लेते हैं। जो पहला वर्ड है वो है फैटीड। फैटीड, क्लियर? यहाँ पे ये डै है, फैटीड, इसका मतलब होता है बदबूदार। फैटीड इसका मतलब होता है बदबूदार। ओके, अब याद करने की बारी आती है, इस वर्ड को हम याद कैसे करेंगे। देखो फैटीड, इसका अगर डी हटा दे तो फैटी फैटी ऐसी प्रोनाउंसिएशन नहीं हो रही है। फैटी, फैटी का मतलब क्या होता है? मोटा। हम फैटी फैटी करते नहीं इसको, फैटी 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 का मतलब क्या होता है? मोटा। क्लियर यहाँ पे? क्योंकि इसकी प्रोनाउंसिएशन आप बोलोगे, मतलब इस वर्ड को जैसे आप बोलोगे फैटीड, इसका डी हटाओ तो फैटी फैटी रह जाता है, तो फैटीड को हम याद करेंगे फैटी से। एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। फैटी लोग, फैटी लोग बदबूदार, फैटी लोग बदबूदार गैस छोड़ते हैं, बदबूदार गैस छोड़ते हैं, गैस छोड़ते हैं। अब ये मत बोलना कि आपको कैसे पता, बस ऐसे ही बनाया है ये, गैस छोड़ते हैं। क्लियर? तो यहां पर फैटी इसका की भी आ गया और बदबूदार यहां पर मीनिंग भी आ गया। क्लियर हुआ? तो ये वर्ड हमारा हुआ यहां पर कंप्लीट फैटीड। फैटीड का मतलब होता है बदबूदार, और हमने इसको कैसे किया? फैटी से, क्योंकि इसकी प्रोनाउंसिएशन फैटीड की कहीं फैटी फैटी जैसी हो रही है। ओके, इस वर्ड के बाद हम चलते हैं हमारे सेकंड वर्ड की तरफ। सेकंड जो वर्ड है वो है थ्रिफ्टी। थ्रिफ्टी, क्लियर यहाँ पे? थ्रिफ्टी, ये फै है, आधा है, थ्रिफ्टी। ओके, थ्रिफ्टी का मतलब होता है कंजूस या फिर कहूं किफायती, यानी किफायत से चलने वाला, किफायती, किफायती भी कह सकते हैं और कंजूस भी कह सकते हैं। थ्रिफ्टी, ओके, इसका मतलब होता है कंजूस। और अब हम इसको याद कैसे करेंगे? देखो इसमें जैसे ही हमने बोला थ्रिफ्टी, थ्रिफ्टी में देखना थ्री, थ्री आया, क्लियर, थ्रिफ्टी। और ये फिफ्टी, थ्रिफ्टी में ये फिफ्टी जो है वो फिफ्टी की कहीं ना कहीं हमें फीलिंग दे रहा है, तो हम इसको फिफ्टी बना लेते हैं। थ्रिफ्टी को हम थ्री तो हमने बना ही लिया, यानी इसको हिंदी में लिख देता हूं थ्री। ओके, थ्री तो हमने बना ही लिया, और जो बाकी बच गया थ्रिफ्टी में बाकी को हम बना लेते हैं फिफ्टी। क्लियर, थ्री फिफ्टी, थ्री फिफ्टी यानी तीन सौ पचास रुपए, ऐसे समझो, ठीक है, थ्री फिफ्टी। ओके, इसको कैसे याद करेंगे अब एग्जाम्पल के थ्रू समझो जरा। वह थ्री फिफ्टी में, वह थ्री फिफ्टी में महीना निकाल देता है, महीना निकाल देता है, क्योंकि क्योंकि वो कंजूस है, क्योंकि वो कंजूस है। बहुत लगाना था लेकिन मेरे पास जगह नहीं थी। देखो यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर मीनिंग भी आ गया, ओ मीनिंग नहीं सॉरी, यहाँ पर की भी आ गई और कंजूस यहाँ पर मीनिंग भी आ गया। क्लियर हुआ? थ्रिफ्टी, थ्रिफ्टी को हमने कैसे किया? थ्री फिफ्टी से। क्लियर? ओके, इस वर्ड के बाद हम चलते हैं थर्ड वर्ड की तरफ। थर्ड जो वर्ड है वो है मर्थ। मर्थ, मिर्थ मत बोल देना इसको, कहीं आप सोचो एम आई है तो मिर्थ बोल देते हैं, मर्थ। क्लियर? मर्थ का मतलब होता है खुश, प्रसन्न। एक और नया आना था, आधा नया आना था, लेकिन उसमें लिखा नहीं जा रहा था, तो प्रसन्न यानी खुश। ओके, इस वर्ड को हम याद कैसे करेंगे? देखो मर्थ में अगर आप ये मर्थ की जैसे देखें तो ये कहीं ना कहीं आपको मैथ वाली फीलिंग नहीं दे रहा। मैथ, इस मर्थ को हम याद करेंगे मैथ से। मैथ मतलब कि जो मैथ सब्जेक्ट होता है वही वाली बात कर रहा हूं मैं, मैथ। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू समझो जरा इसको। होशियार, होशियार विद्यार्थी, होशियार विद्यार्थी मैथ पढ़कर, होशियार विद्यार्थी मैथ पढ़कर खुश होते हैं, खुश होते हैं क्योंकि उन्हें मैथ आता है अच्छे से, होते हैं। क्लियर यहाँ पे तो मैथ यहाँ पर की भी आ गया और खुश यहाँ पर मीनिंग भी आ गया। मर्थ, मर्थ को हमने कैसे की, मर्थ का मीनिंग क्या होता है? खुश, प्रसन्न। और इस मर्थ को हमने कैसे किया? मैथ से, क्योंकि फीलिंग वैसी आ रही है मैथ। ओके, थर्ड वर्ड के बाद हमारा फोर्थ जो वर्ड है वो है एस्पर्सन। ये है aspersion, aspersion. Clear? Aspersion. अब इसको याद, मतलब इसका मीनिंग क्या होता है? कलंक, बदनामी। एस्पर्सन इसका मतलब होता है कलंक, बदनामी। और अब हम इसको याद कैसे करेंगे? देखो एस पर्सन, पर्सन आ रहा है यहाँ पे, और एस, एस पर्सन यानी ऐसे पर्सन, ऐसे पर्सन, ऐसे पर्सन। क्लियर? हम इसको ऐसे याद करने वाले हैं। पर्सन का मतलब क्या होता है? व्यक्ति यहाँ पर, ठीक है ना। पर्सन का मतलब होता है व्यक्ति। ऐसे, ऐसे पर्सन, हम इसको इस की से याद करेंगे। एग्जाम्पल के थ्रू समझो। ऐसे पर्सन मत बनो, ऐसे पर्सन यानी व्यक्ति, यहां लिख देता हूं मैं, ऐसे व्यक्ति, ऐसे पर्सन मत बनो कि अपने घर वालों की बदनामी करवा दो, कि अपने घर वालों की बदनामी घर वालों की की आना था यहाँ पे, की, अरे यार ये क्या हो रहा है, बदनामी हो जाए, ऐसे पर्सन मत बनो कि घर वालों की बदनामी हो जाए या उनके लिए तुम कलंक बन जाओ, ऐसा मत करो, ठीक है। बदनामी यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया और ऐसे पर्सन तो यहाँ पर इसका की भी आ गई। Clear? As person, as person का मतलब होता है कलंक, बदनामी, और हमने इसको कैसे किया है, ऐसे पर्सन। ओके, फोर्थ वर्ड के बाद जो हमारा इस वीडियो का जो लास्ट वर्ड है अब उसको कर लेते हैं। यह है पर्सपिकेशन। पर्स, एक मिनट में इसको रफ कर देता हूँ, ये थोड़ा सा अच्छे से लिखते हैं ताकि ये समझ में आए। प्रोनाउंसिएशन मुझे लगता है कि कभी-कभी मुझे लिख के लेके आनी चाहिए, बट फिर सारी चीज़ें लिख के ले आऊँगा तो मैं क्या करूँगा। पर्स, पर्सपिकेशन, पर्सपिकेशन, पिकेशियस, अच्छा वो पर्सपिकेशियस, मुझे वो बार बार ऊपर वाला वर्ड याद आ रहा है, पर्सपिकेशियस, पर्सपिकेशियस। ओके, इसका मतलब होता है चतुर, होशियार, चतुर, होशियार। क्लियर यहाँ पे। अब पर्सपिकेशियस, पर्सपिकेशियस को हम याद कैसे करेंगे जरा देखो जरा। पर्सपिकेशियस, यहाँ पर देखना पर्स, पर्स आ रहा है, पर्स का मतलब क्या होता है, फ्लोर, फ्लोर, फ्लोर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये नहीं, इसको पर्स फ्लोर की नहीं, अब वो जो हमारे पास पर्स होता है ना, वॉलेट, वॉलेट वो वाली मेरे, मेरे दिमाग से निकल गई। पर्स जो हम वॉलेट रखते हैं, इंसान अपने पास, व्यक्ति अपने पास जो वॉलेट रखता है, पर्स पिकेशियस, पर्स पिकेशियस यानी पर्स पे, पर्स पे कैश, पर्स पिकेशियस यानी पर्स पे कैश, क्योंकि इसकी प्रोनाउंसिएशन देखो, पर्स पिकेशियस यानी पर्स पे कैश, पर्स पे कैश, ऐसे हम इसको याद करेंगे। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। ओके, पर्स पे, पर्स पे, पर्स पे कैश रखने वाले लोग चतुर, अरे यार चतुर होते हैं। क्लियर यहाँ पे पर्स पिकेशियस को हमने याद किया है, पर्स पे कैश, पर्स पे कैश रखने वाले लोग चतुर होते हैं। तो यहाँ पे पर्स पिकेशियस, यहाँ पे इसका की भी आ गया और चतुर यहाँ पे मीनिंग भी आ गया। क्लियर हुआ? तो ये होता है हमारे पास पांचों वर्ड यहाँ का फिनिश। एक बार जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं। फैटीड, फैटीड का मतलब होता है बदबूदार। हमने इसको कैसे याद किया? फैटीड की जो प्रोनाउंसिएशन है वो फैटी फैटी से आ रही है, तो इसको हमने फैटी से किया है। फैटी लोग बहुत बदबूदार <clears throat> गैस छोड़ते हैं। ओके सॉरी, थ्रिफ्टी, थ्रिफ्टी इसका मतलब होता है कंजूस, किफायती। थ्रिफ्टी को हमने कैसे याद किया? 350, यहाँ पर देखोगे 3 और फिफ्टी को अलग करके 350 बना दिया हमने। वह 350 से महीना निकाल देता है, महीना निकाल देता है क्योंकि वो बहुत कंजूस है। फिर हमने किया मर्थ, मर्थ का मतलब होता है खुश, प्रसन्न, और हमने इसको याद किया मैथ से। होशियार विद्यार्थी मैथ पढ़कर खुश हो जाते हैं।
फिर हमने किया एस्पर्शन, एस्पर्शन मतलब कलंक बदनामी। एस्पर्शन को कैसे किया, ऐसे पर्सन, पर्सन को तो हमने यहाँ पे लिख लिया, ऐसे एस पर्सन का ऐसे पर्सन, इसको हमने ऐसे की, ये की बनाई और एग्जाम्पल के थ्रू कैसे किया, ऐसे पर्सन या ऐसे व्यक्ति मत बनो जिससे कि घर वालों की बदनामी हो जाए। फिर हमने किया पर्सपिकेशियस, पर्सपिकेशियस, पर्सपिकेशियस का मतलब होता है चतुर, होशियार। ओके, इसके की क्या बनी, पर्स पे कैश। एग्जाम्पल के थ्रू हमने क्या समझा, पर्स पे कैश रखने वाले लोग कैसे होते हैं, चतुर होते हैं। क्लियर हुआ? तो ये तो थे आज के पांच वर्ड। अगर आप लोगों को समझ में आए हैं तो क्या करेंगे, आप लाइक करेंगे किसको भैया, वीडियो को लाइक करेंगे, और चैनल के क्या करेंगे, चैनल को आप करेंगे सब्सक्राइब, और दोनों के साथ एक काम भी कर सकते हैं भैया, दोनों को वीडियो और शेयर को दोनों को, और मतलब कि चैनल को क्या कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। और इस वीडियो से रिलेटेड आपको, यानी ये जो वर्ड्स मैंने कराए हैं, अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाकर वहां पर आप टेलीग्राम में ज्वाइन कर सकते हैं। फेसबुक का भी लिंक दे रखा है, वहां पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे आप लोगों को आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारे पीडीएफ यानी पढ़ाई से रिलेटेड मटेरियल मिल जाएगा। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you.